हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारे चैनल पे। जैसा कि लास्ट वीडियो मैंने अपडेट किया था, उसमें मैंने आपको बताया था कि मैंने पिछले वीक कितना प्रॉफिट कैसे बनाया, और इसके साथ मैंने कहा था कि मैं आपको बहुत सारे स्ट्रैटेजी बताने वाला हूँ। पर कुछ लोगों ने क्वेश्चन किया था MTM settlement के लिए कि MTM settlement कैसे होता है। तो दूसरी स्ट्रैटेजी की तरफ बढ़ने से पहले MTM settlement मैं आज आपको क्लियर कर देता हूँ कि MTM settlement option buying में, सेलिंग में, फ्यूचर में, कैश में कैसे होता है, जिसको समझना बहुत अहम है। ठीक है, बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूज़न है और मेरे पास बहुत क्वेरीज आती है MTM को लेके, है ना। तो एकदम स्टार्टिंग से समझते हैं बेसिक से कैसे होता है MTM settlement. पहली चीज़ तो आप ये समझ लीजिए कि अगर आप कैश मार्केट में काम कर रहे हैं, कैश मार्केट में काम कर रहे हैं तो वहाँ पे MTM का कोई गेम नहीं होता। ठीक है, कैश मार्केट में नो MTM settlement. ठीक है, MTM settlement क्या होता है? मार्क टू मार्केट। ठीक है, ये सिर्फ और सिर्फ डेरिवेटिव्स में होता है। ठीक है, तो ये चीज़ क्लियर हो गई, कैश में कोई MTM ना आता है ना जाता है। ठीक है, अब डेरिवेटिव्स में भी फ्यूचर में MTM कैसे लगता है, कब पे करना होता है, ऑप्शन में कैसे लगता है, वो समझ लेते हैं। पहले फ्यूचर, तो दो तरह के फ्यूचर में काम होता है, एक तो इंडेक्स फ्यूचर, एक स्टॉक फ्यूचर। तो आप इंडेक्स फ्यूचर में काम कर रहे हैं या स्टॉक फ्यूचर में काम कर रहे हैं, MTM settlement daily basis पे होगा। ठीक है, और वो MTM जो आपको माइनस होगा या प्लस होगा वो आपके लेजर में रिफ्लेक्ट करेगा, प्लस और माइनस। ठीक है, let's have an example कि आपने निफ्टी फ्यूचर बाय कर लिया जिसका मार्जिन है 90,000 80,000 रुपए के आसपास। ठीक है, और आपके लेजर में कितना था, 1 लाख रुपया। ठीक है, तो जब आप निफ्टी फ्यूचर बाय करेंगे ना तो आपके लेजर से पैसा डेबिट नहीं होगा, जो निफ्टी फ्यूचर का मार्जिन है वो मार्जिन कैप्चर हो जाएगा। ठीक है, लेकिन लेजर में आपका 1 लाख बैलेंस रिफ्लेक्ट करेगा। ठीक है, लेकिन 1 लाख में आप एक निफ्टी फ्यूचर बाय कर लिए, ठीक है, आप दूसरा बाय करना चाहेंगे तो बाय नहीं होगा। क्यों? क्योंकि एक का मार्जिन 80-90 हज़ार है तो दो का 1,80,000 70,000 चाहिए। ठीक है, तो एक निफ्टी फ्यूचर बाय हो जाएगा। ठीक है, अब इसमें देखिए MTM service, let's say कि आपने मॉर्निंग में निफ्टी परचेस कर लिया। ठीक है, निफ्टी आपने परचेस किया और क्लोजिंग बेल पे, ठीक है, जब निफ्टी क्लोज होती है तो 100 पॉइंट डाउन क्लोज होती है। ठीक है, और आपने पोजीशन स्क्वायर ऑफ नहीं करा है, मीन्स आपने पोजीशन कैरी करा है, आपकी पोजीशन इंट्राडे नहीं है, करेक्ट। तो 100 पॉइंट जब निफ्टी माइनस बंद हो रही है तो 75 जो निफ्टी का लॉट साइज है इंटू 100, क्योंकि 100 पॉइंट डाउन बंद हुई है, 7500 ये आपके लेजर में डेबिट हो जाएगा, ये आपके लेजर में एंट्री भी आ जाएगी कि 7500 रुपये आपके अकाउंट में डेबिट हो गया, ठीक है। तो 1 लाख रुपए जो आपको क्रेडिट दिख रहा था वहां से 7500 रुपये माइनस होके फिर लेजर बैलेंस अपडेट हो जाएगा। इसी तरह से अगर वो 7500 आपको प्रॉफिट आया होता, निफ्टी 100 पॉइंट ऊपर बंद हुई होती, ठीक है, और आप पोजीशन कैरी किए होते, पोजीशन इंट्राडे नहीं काटे होते, तो वो 7500 प्लस का आपके लेजर में क्रेडिट एंट्री हो जाता, ठीक है। लॉस हुआ तो डेबिट एंट्री हो गई और प्रॉफिट हुआ तो क्रेडिट एंट्री हो गई, ठीक है। तो ऐसे MTM settlement चलता है। जब तक आप पोजीशन क्लियर नहीं करोगे तो डेली बेसिस पे MTM settlement होता है, डेली बेसिस पे आपका लेजर अपडेट होगा। जहां मार्केट क्लोज हुआ, मार्केट सेटल हो गया, उसके बाद आपका MTM update हो जाता है। ये MTM आपके सॉफ्टवेयर में भी आप देख सकते हैं। आप ट्रेडिंग कर रहे हैं, आपने पोजीशन बनाई है, आप ऑफलाइन ट्रेडिंग कर रहे हो या ऑनलाइन ट्रेडिंग कर रहे हो। अगर ऑनलाइन ट्रेडिंग कर रहे हो तो आप खुद से देख सकते हैं, ऑफलाइन ट्रेडिंग कर रहे हैं तो आप अपने डीलर से पूछ सकते हैं कि मेरा आज का MTM क्या है, प्लस है माइनस है, ठीक है। यह इंडेक्स फ्यूचर था। अब स्टॉक फ्यूचर में भी सेम होता है, लेकिन स्टॉक फ्यूचर में क्या होता है कि हर स्टॉक का लॉट साइज अलग होता है, ठीक है। It is decided by exchange और सबका मार्जिन अलग अलग होता है। Let's say axis bank का 750 का लॉट है, 7500 का लॉट है, ठीक है, 750 का लॉट है। इसी तरह से आप कोई सा भी उठा लीजिए, सबका लॉट अलग अलग है। SBI का लॉट अलग होगा, रिलायंस के लॉट साइज अलग होंगे, रिलायंस का मार्जिन अलग होगा, SBI का मार्जिन अलग होगा, ठीक है। तो उसमें भी सेटलमेंट इसी के हिसाब से होगा। Let's say कि आपने SBI का एक लॉट परचेस कर लिया, ठीक है, और लॉट साइज है 1000 क्वांटिटी का एक लॉट साइज है, ठीक है। मार्जिन आपके पास आपके लेजर में 1 लाख है, margin let's have an example के आपने 1 लाख रुपए दे दिया। SBI का जो मार्जिन एक्सचेंज है 1 लाख रुपए डिसाइड कर रखा है, और लॉट साइज कितने का, 1000 का है। आपने SBI का फ्यूचर बाय कर लिया, आप इसको कैरी कर रहे हो, ठीक है। आपने लास्ट में पोजीशन स्क्वायर ऑफ नहीं करा, तो जब आपने पोजीशन स्क्वायर ऑफ नहीं करी तो जो भी प्लस माइनस होगा, let's say कि आपने SBI 300 पे खरीदा है, 310 पे बंद हो गया, तो 10 पॉइंट प्लस बंद हो गया और आपने पोजीशन नहीं काटी, तो 10 इंटू 1000, ठीक है, तो 10,000 के आसपास का आपको क्रेडिट, 10,000 का क्रेडिट आपके लेजर बैलेंस में क्रेडिट हो जाएगा। और यही नीचे बंद होगा, मान लो 10 पॉइंट नीचे बंद हुआ तो 10,000 का आपके लेजर बैलेंस में डेबिट हो जाएगा। ये पोजीशन तब तक अपडेट होता रहेगा जब तक आप SBI की पोजीशन क्लियर नहीं करोगे या XYZ जो भी स्टॉक फ्यूचर आपने लिया उसकी पोजीशन क्लियर नहीं करेंगे, तब तक ये MTM settlement आपका चलता रहता है। अब लेकिन कंफ्यूजन है कि ऑप्शन में MTM settlement कैसे होता है, ये लोगों को बहुत कंफ्यूजन है, तो मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ।
कोई कंफ्यूजन की बात नहीं है, it's very easy to understand, ठीक है। Just focus. अगर ऑप्शन आप बाय कर रहे हैं, चाहे वो इंडेक्स ऑप्शन हो चाहे वो स्टॉक ऑप्शन हो, ठीक है, होता क्या है, जो भी प्रीमियम चलता है इनटू लॉट साइज, जो भी प्रीमियम की वैल्यू होती है वो आपको पूरा पे करके परचेस करना होता है। कंपनी कभी भी ऑप्शन में लिमिट नहीं देती है, ठीक है। जितना प्रीमियम की वैल्यूएशन हो रही है लॉट साइज को मल्टीपल करके, वो पैसा आपको एक कंपनी को देना पड़ता है, तब वो ऑप्शन बाई कर सकते हैं आप, ठीक है। बाइंग ऑप्शन में आपने बाई कर लिया, उसके बाद जब आप सेल करेंगे तब जाके आपका जो भी सेटलमेंट होगा वो लेजर में डेबिट या क्रेडिट होगा। Let's have an example कि निफ्टी अभी चल रही है 10,000 के आसपास, ठीक है। आपने कोई एक कॉल 100 रुपये में खरीद लिया, ठीक है। निफ्टी का लॉट साइज कितना है, 75 का है, तो 75 into 100 is equal to 7500। 7500 आपके लेजर से डेबिट हो जाएगा, करेक्ट। अब ये 7500 क्या है, आपके अकाउंट से डेबिट हो गया और आपने पोजीशन पूरे लास्ट महीने तक रखी, ठीक है। डेली मार्केट फ्लक्चुएट कर रहा, ऊपर जा रहा, नीचे आ रहा, डेली आपका ऑप्शन फ्लक्चुएट आ रहा ऊपर, आपके लेजर में डेबिट क्रेडिट नहीं होगा। लेकिन जिस दिन आप ऑप्शन क्लोज करोगे ना, उस दिन आपका डेबिट या क्रेडिट आपका लेजर होगा, ठीक है। अगर आपने ऑप्शन परचेज किया 100 रुपये में, 200 रुपीज़ चली गई तो 100 का प्रॉफिट हो गया, 100 का आपने प्रीमियम पे किया था, ठीक है, तो 7500 वो और 100 7500 प्रॉफिट वो एक साथ आपके लेजर में क्रेडिट होगा। लेकिन daily M to M settlement option में नहीं होता है, ठीक है। एक बार आपने परचेस कर लिया, जब इसको आर ऑफ करोगे तब सेटलमेंट होगा, करेक्ट है। अब दूसरा चीज़ है सेलिंग ऑप्शन में MTM settlement कैसे होता है, ठीक है। जब भी आप ऑप्शन सेल करते हैं जो भी प्रीमियम पे, ठीक है, let's have an example, index option का मैंने बाइंग में दे दिया था, स्टॉक ऑप्शन का सेलिंग में एग्जांपल देता हूँ। XYZ या SBI का एग्जांपल दे रहा था, मैं SBI का ले लेता हूँ। 300 रुपये के आसपास चल रही है, ठीक है, 1000 का लॉट साइज है उसका, 1000 का। 300 का कॉल ऑप्शन जो है आप सेल करते हैं, ठीक है। Let's say कि उसकी प्रीमियम जो है वो 10 रुपया थी, तो 10 रुपया इंटू जो लॉट साइज है 1000, 10,000 रुपया हो गया। ये 10,000 रुपीज़ आप जब सेल करते हैं ना ऑप्शन, तो आपके लेजर में क्रेडिट हो जाता है। ऑप्शन सेलिंग हमेशा लेजर में क्रेडिट हो जाता है पहले, उसके बाद कोई MTM settlement नहीं होता उसमें। जिस दिन आप ऑप्शन बराबर करेंगे, जिस दिन आप ऑप्शन जो सेलिंग किया उसको परचेज कर लेंगे, तो उस दिन ही लेजर आपका अपडेट होगा एक साथ। जैसे फ्यूचर में रोज MTM update होता था, यहाँ पे नहीं होता, ठीक है। आपने बाइंग कर ली तो एकदम जब उसको सेल करोगे, जब पोजीशन बराबर करोगे तो लेजर आपका अपडेट होगा, तो वहाँ पे सेटलमेंट हो जाएगा। आपने ऑप्शन सेल कर रहे हो आप, तो पहले ही जो ऑप्शन आप सेल करते हो, जो प्रीमियम है उसका प्रीमियम आपका लेजर में क्रेडिट हो जाता है, ठीक है। ये 10,000 का जो मैंने आपको एग्जांपल दिया SBI की, 10 रुपये में आप कॉल बेच रहे हो 300 की, लॉट साइज कितना 1000, तो 1000 into 10 is equal to 1000, 10,000, ये 10,000 आपके लेजर में क्रेडिट हो जाएगा। लेकिन ये क्रेडिट आप पे आउट नहीं ले सकते, ठीक है, ये आपके लेजर में रिफ्लेक्ट करेगा।
जब ये पोजीशन आप बराबर करेंगे, जब ये पोजीशन आप क्लोज करेंगे, जब ये ऑप्शन आप बाई कर लेंगे, तो जो भी आपका प्रॉफिट एंड लॉस होगा वो आपके लेजर में अपडेट हो जाएगा। लेकिन सेलिंग ऑप्शन में एक चीज़ होता है, ठीक है, कि MTM settlement नहीं होता है, लेकिन आपने ऑप्शन सेल कर रखा है, तो सेल ऑप्शन में क्या होता है, रिस्क तो अनलिमिटेड होता है और प्रॉफिट लिमिटेड होता है। ये मैं एक वीडियो में कवर करने वाला हूँ आपको कि सेल ऑप्शन में कैसे काम कर सकते हैं, उसमें रिस्क और रिवॉर्ड कितना है, ठीक है। फिलहाल यहाँ पे बात कर रहे हैं, तो उसमें क्या होता है, रिस्क अनलिमिटेड होता है, ठीक है, और प्रॉफिट लिमिटेड होता है। इसीलिए जब भी आप ऑप्शन सेल कर रहे हो और ऑप्शन आपके अगेंस्ट चला जाता है, लेट से कि SBI का आपने 10 रुपये में ऑप्शन सेल किया, ठीक है, आपने सेल किया था क्यों? क्योंकि पूरा प्रीमियम शायद आपको कहना हो या पोजीशन हैज करनी हो, कुछ भी नेकेड भी कराओ, लेकिन आपने सेल करने के बाद SBI की कॉल ऑप्शन छुट अप हो गई, ठीक है, 30 रुपया 40 रुपया आ गई, ठीक है, तो वो जो पैसा आपको लग रहा है ना वो आपके शॉर्टफॉल में रिफ्लेक्ट करेगा। जैसे जैसे वो लगता जाएगा, पैसा बढ़ता जाएगा, वो शॉर्टफॉल आपका रिफ्लेक्ट करता जाएगा। कंपनी से आपको मार्जिन कॉल आने लग जाएगा, सर आपका शॉर्टफॉल है, शॉर्टफॉल है, ठीक है। पर वो MTM option का जो है वो लेजर में क्रेडिट नहीं होता है। तो बस MTM की यही कहानी है, ठीक है, और MTM में कुछ भी नहीं रखा। It's very simple. उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। नहीं समझ में आया फिर भी आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं फिर से आपको समझाऊंगा, ठीक है। फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए मेरे दोस्तों इतना ही, thank you. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नए स्ट्रेटजी के साथ। Thank you.